Welcome friends, स्वागत है आप सभी का हमारे online platform, online channel MPS Motivators पर। Myself Mukeshkumarpandey. Friends, आज का सेशन Introduction सेशन में हम लेकर हाजिर हैं class 12th Bihar board exam 2024 के लिए इंग्लिश पेपर से पोइट्री सेक्शन का। It is the poem number third and its name is Now the Leaves Are Falling Fast and its poet name is W.H. Auden. So friends, आज के Introduction सेशन में हम पहुंच चुके हैं क्लास 12th के इंग्लिश पेपर के पोइट्री सेक्शन पर, पोएम नंबर 3 पर। As you know, it is the introduction session. Introduction session में विशेष रूप से दो बातों का जिक्र आपके सामने निश्चित रूप से हम करते हैं। फर्स्ट, कवि का परिचय एंड सेकेंड, शीर्षक का उद्देश्य। कवि, जैसे मैंने नाम दिया है W.H. Auden, तो आज के सेशन में हम W.H. Auden के बारे में जानेंगे, W.H. Auden का परिचय जानेंगे। दूसरी बात, W.H. Auden के द्वारा जो टाइटल दिया गया है, जो कविता का जो शीर्षक दिया गया है एंड शीर्षक जिसका नाम है Now the Leaves Are Falling Fast, इस टाइटल के देने के पीछे क्या उद्देश्य है W.H. Auden का? W.H. Auden किस मकसद से ये हेडिंग दिए हैं, ये टाइटल दिए हैं Now the Leaves Are Falling Fast? तो इन दो बातों पर जिक्र करेंगे आज का हमारा जो सेशन है Introduction सेशन में। तो आगे बढ़ने से पहले एक बार गुजारिश है आप सभी फ्रेंड्स जो अभी तक हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म MPS Motivators को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जो विशेष रूप से क्लास 12th में हैं और 2024 में होने वाली बिहार बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए विशेष रूप से आग्रह है कि आप हमारे चैनल MPS Motivators को सब्सक्राइब करें, घर बैठे अंग्रेजी अथवा अन्य कोई भी सब्जेक्ट की तैयारी करें बेहिचक एंड बिना परेशानी के। 10 से 15 मिनट का समय निकालिए 2024 में होने वाली बिहार बोर्ड एग्जाम की सफल तैयारी के लिए हमसे जुड़िए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले W.H. Auden. W.H. Auden जो आज के कवि हैं, जिन्होंने आज का टाइटल लिखा है, जिस टाइटल का नाम है Now the Leaves Are Falling Fast. W.H. Auden was born in England in the year of 1907. 1907 में इंग्लैंड में W.H. Auden का जन्म हुआ था। He became a great and a famous English poet of English literature of the world. He became a modern poet of 20th century. 20वीं शताब्दी के एक महान अंग्रेजी के साहित्यकार थे W.H. Auden, जो इंग्लैंड के रहने वाले थे। 1907 में जन्म हुआ था, तो निश्चित रूप से ये 20वीं शताब्दी के एक आधुनिक अंग्रेजी के कवि थे।
उन्नीस सौ उनतालीस तक इंग्लैंड में रहे, उन्नीस सौ उनतालीस में इंग्लैंड को छोड़ दिए और संयुक्त राज्य अमेरिका में आकर के बस गए। तो W.H. Auden का दो टेन्योर है, दो काल है। उन्नीस सौ उनतालीस तक जिन कविताओं को लिखे थे ये इंग्लैंड में रह करके लिखे थे। उन्नीस सौ उनतालीस के बाद जब अमेरिका में आकर के बस गए तो अमेरिका में भी इन्होंने अपनी रचनाओं को जारी रखा और अंग्रेजी के कई कविताओं को लिखा। And he died in the year of 1973. उन्नीस सौ तिहत्तर में इनकी मृत्यु हो गई थी संयुक्त राज्य अमेरिका में। ये जन्म लिए थे इंग्लैंड में उन्नीस सौ सात में, उन्नीस सौ उनतालीस तक इंग्लैंड में रहे, उन्नीस सौ उनतालीस में संयुक्त राज्य अमेरिका में आकर के बस गए, उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में इनकी मृत्यु हो गई। तो W.H. Auden जिनका दिया हुआ title now the leaves are falling fast, जो पोएम नंबर थर्ड है क्लास ट्वेल्थ के इंग्लिश पेपर के पोएट्री सेक्शन में, and it is the class twelfth English book rainbow part two. तो चलते हैं फ्रेंड्स टाइटल पर देखते हैं कि आखिर टाइटल में W.H. Auden क्या बता रहे हैं। Now the leaves are falling fast, अब पत्ते लगातार गिर रहे हैं। इस टाइटल का अगर हम इसका मीनिंग पर जिक्र करते हैं, now the leaves are falling fast, अब पत्ते लगातार गिर रहे हैं, पेड़ के पत्ते, पेड़ से पत्ते लगातार गिर रहे हैं। ये तो प्रत्यक्ष रूप से जो लिखा हुआ है, लेकिन इनडायरेक्टली जो इसका मीनिंग है वो मीनिंग है कि अब लोग लगातार मर रहे हैं। दरअसल W.H. Auden अवसाद से ग्रसित हो गए हैं, चिंता से भर गए हैं, जीवन में अब उनके जीने का कोई मकसद नहीं है, वो परेशान हो गए हैं जीवन से, इसलिए अब वो निगेटिव टेंडेंसी उनके दिमाग में भर गई है, नकारात्मक बातें उनके दिमाग में आ गई है और वो चाहते हैं कि मैं अब इस धरती पर जीवित नहीं रहूं और मेरे साथ साथ कोई अन्य पशु पक्षी कोई भी सजीव धरती पर जीवित नहीं रहे। कुछ ऐसी अनहोनी हो जाए, कुछ ऐसी प्राकृतिक आपदा आ जाए, कोई भूकंप आ जाए, बर्फबारी हो जाए, तूफान आ जाए, बाढ़ आ जाए, जिसके चलते मेरे साथ साथ पूरे सजीव जगत के लोग नष्ट हो जाए, खत्म हो जाए, मर जाए।
इसलिए उन्होंने अवसाद ग्रसित होकर के एक हेडिंग दिया है, now the leaves are falling fast. अब पत्ते लगातार गिर रहे हैं, यानी कि अब लोग लगातार मर रहे हैं। और उन्होंने जिक्र किया है अपने इस टाइटल के माध्यम से स्नो फॉलिंग, बर्फबारी का। वे चाहते हैं कि कुछ ऐसा अनहोनी हो जाए इस धरती पर कि सभी पशु पक्षी प्राणी, ऑल टाइप्स ऑफ क्रिएचर्स खत्म हो जाए, मर जाए। इसलिए स्नो फॉलिंग का जिक्र कर रहे हैं W.H. Auden अपनी कविता poem number third now the leaves are falling fast में। और स्नो फॉलिंग जब होगा तो निश्चित रूप से बहुत ज्यादा बर्फबारी होती है, तापमान शून्य डिग्री से नीचे चला जाता है और वहां पर जीवन यापन बहुत कठिन हो जाता है, चाहे वो मानव हो, पशु हो, पक्षी हो, कोई भी क्रिएचर हो। और इसलिए लोग ज्यादातर मर जाते हैं उस स्थिति में, उस कंडीशन में। और उसी कंडीशन का जिक्र कर रहे हैं W.H. Auden अपनी टाइटल के माध्यम से। पेड़ से पत्ते गिरना, अर्थात जितना ज्यादा बर्फबारी होगी उतना ही ज्यादा पेड़ से पत्ते गिरेंगे और उतना ही ज्यादा लोग मरेंगे। तो पेड़ से पत्ते लगातार गिर रहे हैं, मतलब कि लोग लगातार मर रहे हैं, और वह कंडीशन है बर्फबारी का। तो since it is the introduction session today, आज का जो सेशन है Introduction सेशन है, और Introduction सेशन में W.H. Auden का हमने आपके सामने जिक्र किया, उनका परिचय दिया, और उसके बाद जो टाइटल दिया गया है now the leaves are falling fast, ये टाइटल क्यों दिया गया, किस उद्देश्य से दिया गया, किस कारण से दिया गया, इसका हमने जिक्र किया। क्लास ट्वेल्थ के वैसे स्टूडेंट्स जो अंग्रेजी सब्जेक्ट से भयभीत हैं, परेशान हैं, पूरे बिहार के क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स जो बारहवीं की बोर्ड एग्जाम 2024 में होने वाली है बिहार बोर्ड का, आप जहां भी हो, शहर में हो, ग्रामीण क्षेत्र में हो, कहीं भी हो, आप हमारे ऑनलाइन चैनल MPS Motivators से जुड़े। और ये हमारा दावा है आपकी परीक्षा एकदम सफल होगी। आप समय निकालिए, हमसे जुड़िए। उम्मीद करते हैं आज का Introduction सेशन, जिसमें कवि का परिचय, शीर्षक का उद्देश्य एकदम सरल एवं आसान भाषा में आपके सामने रखा गया। नेक्स्ट सेशन जो हमारा समरी सेशन होगा, जिसमें हम हिंदी एंड अंग्रेजी में one by one now the leaves are falling fast का सारांश देखेंगे, सुनेंगे, बात करेंगे, चर्चा करेंगे। तो बने रहिए MPS Motivators के साथ आज के Introduction सेशन के साथ।
ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो निश्चित रूप से इसको देखिए, हमारे चैनल को फॉलो कीजिए, पॉजिटिव कमेंट्स कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट क्लास में for the complete summary of now the leaves are falling fast. कविता नंबर थर्ड का कंप्लीट समरी के साथ आपके सामने पुनः हाजिर होंगे। देखते रहिए MPS motivators. Thank you, thank you very much.